Hello everyone, I'm Aisha from National Academy of Fire and Safety तो आज मैं आपको बताने वाल हुआ हीरा क्या होता है? What is हीरा? H-I-R-A हीरा इसका सेफटी से क्या रिलेशन है? और ये हीरा एक्जेक्ली वर्क क्या करता है? जिसकी वज़े से सेफटी प्रेपेंशन मिल जाता है? हीरा की हिरारकी क्या होती है? हीरा का फुल फॉर्म क्या होता है? इसका रिसक असेस्मेंट कैसे करते हैं? ये सारी चीजे मैं आज आपको बताने वाली हूँ तो देखिए हीरा का मतलब है हजार आइडेंटिफिकेशन और रिसक असेस्मेंट इससे आपको समझ आ रहा होगा क्या करना है पहले हजार को identify करना है और उसके बाद उसका risk assessment करना है ठीक है हजार identify हम कैसे करेंगे हम जो भी हमारी work place है वहाँ पर जाएंगे check करेंगे और जो भी आपको लग रहाएंगी इससे hazard हो सकता है और risk हो सकती है के मतलब इससे खत्रा हो सकता है और जो भी work कर रहा है उसके क्या है जो work कर रहा है वो क्या कर रहा है risk में कर रहा है ठीक है तो hazard identification and risk assessment हीरा का मतलब होता है अब हमने ये तो पता चल के आके hazard identification and risk assessment इसका मतलब होता है पर अब hazard identify कैसे करेंगे ये भी तो जानना जरूरी है और फि कैसे कर सकते है देखे कोई भी जगा है जहां पर कोई भी मालीजे वर्क प्लेश है अब वहाँ जो भी inspection कर रहा है जो भी safety department से inspection कर रہा है वहाँ पर तो उसे दिखेगा कि ये क्या है एक हजार ये situation है तो क्या हुआ उसने वो देखा और उसने उसको observe किया उसको अपनी checklist में में शामिल किया और फिर उसे पता चल गया ये हजार हो सकता है इससे बड़ा हजार हो सकता है और जो उसमें काम कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, risk में work कर रहे हैं अभी तो क्या हुआ वहाँ से हजार तो identify हो गया अब वो ये भी चेक करेगा कि इसते high हजार हो सकता है medium हो सकता है, किस type का हजार हो सकता है ये भी वो समझ जाएगा अब क्या होगा risk assessment होगा वो चेक करेगा इसमें कैसी कैसी risk हो सकती है या हैं अभी तो उसको पूरा identify करने के लिए खिरार की होती है हम उसको follow करना होता है जब भी हम hazard जो है identify कर लेते हैं सबसे पहले हमें observe करना पड़ेगा कि hazard identify करना पड़ेगा कि actual में इस type का hazard वहां से हो सकता है इस तरह का ख़तरा हो सकता है माल लीजे कोई भी worker है हाइट पर वक कर रहा है ठीक है तो मैं आपको बताती हूँ कि identify hazard कैसे करेंगे hazard identify करेंगे जिसे कि कोई जो भी आपकी workplace है वहां पर आपको पहले देखना होगा यह heights का hazard है electricity का hazard है इसके अलावा तमाम सारे hazard होते हैं जिसे कि hot work hazard है या normal working चल रही है वहां पर कोई machinery hazard है तो hazard तो किसी भी तरीके का हो सकता है तो हम वहां से identify करेंगे जैसी hazard identify हो जाएगा कि आपको लग रहा है कि हाँ यह खत्रा है और यह अभी risk में चल रहा है ठीक है तो हम उसे note कर लेंगे उसके बाद हम उसका risk level check करेंगे कि किस तरीके की risk हो सकती है यह भी है उसके तरीके की risk अब hazard identify कर लिया अब risk भी हमने measure कर लिया कि इतनी percent से इतनी percent risk हो सकती है वर्कर जो चोटा सकती है या हो सकता है उसकी body को कोई जादा harm हो सकता है यह हमने identify कर लिया assessment कर लिया analyze कर लिया कि इतनी percent risk है अब risk का assessment कैसे करें ऐसा हम क्या करें कि वो जो हजार है वो भी हट जा और रिस्क भी हट जाए तो उसके लिए हम क्या करेंगे हमें फॉलो करनी पड़ेगी फिर हीरा की हिरार की हिरार की यानि उसके points जो हजार और रिस्क को हटा सकते हैं अब देखिए सबसे पहले तो हम रिस्क का description लेंगे कि रिस्क किस तरीके की है वहाँ पर अगर 1-4% वहाँ रिस्क है तो यह क्या हूँ लो रिस्क में आ जाएगा ठीक है 5-12 है तो यह medium में आ जाएगा 15-25 है तो यह high में आ जाएगा 25% तक अगर रिस्क भी होता है तो वह high में आ जाता है ठीक है लो रिस्क जब रहती है तो क्या होता है हम उसे control में ले सकते हैं कोई बड़ी बात ने उसे control में लेना तो उससे ऐसा कोई ज़्यादा harm भी नहीं हो पाएगा क्योंकि वो control में आ जाएगी अब जब medium risk होती है तो उसमें क्या चाहिए होता है एक plan चाहिए होता है एक plan बनाना होगा हमें control करने के लिए उस हजाड को और एक temporary ऐसी plan करना पड़ेगा हमें जिससे क्या वो medium टाइप का जो हजाड है वो हट जाए ठीक हो जब high हजाड होगा तो क्या होगा हमें immediately एक action लेना होगा जिसकी वज़े से high हजाड जो है high risk पर जो हजाड चल रहा है उसको eliminate किया जाए तो इस तरीके से हम पता लगा सकते हैं कि low हजाड है medium है high है अब माल लीजे कोई वर्कर है हाइट पर वर्क करने जा रहा है और वो ladder पर चड़ना शुरू किया अब माल लीजे लेटर जो वो कमजोर है और उसने तुरंत ही चड़ना शुरू किया और वो कमजोर है आपको पता लग गया कि लेटर जो इस पर चड़ रहा है जैसी वो चड़ना शुरू किया तब पता लग तो यह low हजाड हो गया क्योंकि आपने चड़ते हो इसे देख करेंगा और तुरंत उसे वापिस बुला लिए वो कंट्रोल में आवी अब मीडियम का पोई जब वो आधे पे पहूंच गया तो क्या करेंगे इसude वापिस बुला लिगा अब जब हाइप पर पहूंच किया तो उपर से गिरेगा तो दिक्कत आएगी तो तुरंत क्या करे कोई भी जगापर hazard को hazard को हम देख सकते हैं कि यह खत्रा और इसमें risk lvl कितना है इसको हम check कर सकते हैं अब देखिए हिरार्की है किस की control किसकी जिससे हम हीरा control कर सकते हैं तो सबसे पहले आता है इसमें PPE Ppe alltså personal protective equipment सबसे पहले अगर हम कोई भी hazard ऐड़िपाइटिफाइटो करते है तो सभसे पहला स्टाइप रहता है हमारा P P E जिसे हम लो हईजारड में कह सकते हैं कि इससे लो हजारड है me पे पहना देते हैं तो क्या होगा इसे अंप्रोल कर सकते हैं फिर सब्सक्राइटा है डिमिनिस्ट्रेटि тебе कंड्रोल अब उसमें क्या करेंगे लोगों का काम करने का तरीका बदल देंगे क्या कर देंगे अब माल लीजे कोई भी एरिया है माल लीजे एलेक्रिकल एरिया है उसमें एक मशीन या एलेक्रिकल वे में के रास्ते में माल लीजे कोई एक short circuit हो गया है ठीक है यह माल लीजे short circuit मत देजाब माल लीजे कोई electrical machine है ठीक है अब उसमें क्या है कुछ खराबी आ गई जिसकी वज़े से वह हलका हलका शौक दे रही है तो क्या करेंगे administrative में क्या होगो उसमें question लगा देंगे एक notice लगा देंगे कि यहाँ पर danger है क्या कर देंगे हमने एक वो लगा दिया question लगा दिया कि यहाँ पर danger है यहाँ पर enter ना करें तो यह काम होगे administrative control का क्या होगो पीपल जो है वहाँ उस तरफ आएंगे ही नहीं ठीक है उधर से आएंगे जाएंगे तो पर उस area में तो उस machine क के पास तक नहीं जाएंगे second होता है engineering control अब engineering control में क्या होता है उस जगा को isolate कर देता है जहाँ पर हजार्ड है मतलब उस जगे को अभी थोड़ी दिर के लिए बैरिगेट कर दिया क्या भी यह machine खराब चल रहे है तो इसे बैरिगेट कर दिया अब substitution में क्या होता है substitution में होता है उस चीज़ को temporary ठीक करवा देना मतलब क्या किया हमने शॉक आ रहा था चलो हमने भार से मिकानिक बुलाया अब उसे ठीक करवा दिया अब शॉक आना बंदो गया तो क्या हुआ अब दुबारा भी तो शॉक आ सकता है न उसमें कभी तो हमने क्या क्या किया वो भी थावा दिया है उस चीज को उस मशीन कोई पूरा बदल दिया ठीक है तो क्या होता है हरार की कंट्रोल में सबसे पहले हम क्या करते हैं पीपी फर्स्ट स्टेप रहता है हमारे दिन उसके बार हम हम सेकिन लेते है एडिमिनिस्ट्रेटिटिव फिर वू काम नहीं करते है अगर तो फिर हम ienginging control लेते हैं engineering control में क्या करते हैं isolate कर देते हैं उस जगह को WHO हम substitution करते हैं उसको ठीक करवा देते हैं ठीक है रिप्लेस कर देते हैं हजार को हटा देते हैं वहां से आने की और एलिमेनेशन में क्या होता है उस चीज को जिससे हजार हो रहा है फ्रय क्या हमस्ता देते हैं यह आका ने का सब चेंज कर देते हैं तो क्या होता है is MA町म एक मस्ता टब कर का इयक्ते इफ्क्तिघुनेस सबसे एजी वे पहले हमारी ही नीचे से रहते हैं स्टार्टिंग के तीर चार और एलिमेनेशन यह है कि हर एक जगा नहीं किया जाता है वैसे यूज जादा तर ये नीचे के चार ही किये जाते हैं Elimination तो तब करा जाता है जब हकीकत में उस मशीन में या फिर financial अगर हमारे पास सब कुछ ठीक है या हम सचमुस मशीन को बदल सकते हैं उसकी condition अब ठीक नहीं तब हम Elimination करते हैं दर्वाइस तीन स्टैप चार फॉलो किया जाते हैं फिफ्थ वाला Elimination वो रियर कंडिशन में किया जाता है तो ये था आज हीरा हीरा के बारे में मैंने आपको बताई हाजार आइडेंटिफिकेशन डिस्क असेस्मेंट इसमें रहता है ठीक है तो हिरार्की भी आपको इसके बारे में पता चल गया होगा इसकी हिरार्की क्या रहती है और हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं हजार्ट सो थेंक यू